हेलो दोस्तों नमस्कार, welcome to this amazing platform top ten classes. और मैं बच्चों आपका chemistry मेंटर प्रज्वल सिंह आपका Top Ten Classes बच्चों स्वागत करता हूं। आज बच्चों हम क्या देखेंगे, संकुलन क्षमता बच्चों क्या होती है। तो संकुलन क्षमता की बात करेंगे तो आइए, तो सबसे पहले बच्चों जैसे हमने क्या बनाया, एक क्यूब बनाया। क्या बनाया बच्चा, एक क्यूब बनाया। और क्यूब के बच्चों सपोज करते हैं इसके जितने भी कोने हैं बच्चों, वहां पर क्या मौजूद है, आपके परमाणु मौजूद हैं। क्या मौजूद है बच्चा, परमाणु मौजूद हैं। तो अगर कोई बच्चों आपका यूनिट सेल होगा, कोई भी आपका यूनिट सेल होगा, मात्रक कोष्ठिका होगी, तो ऐसा तो नहीं ना कि पूरा का पूरा आपका परमाणु स्थान घेर ले, कुछ स्थान तो रिक्त होगा। जैसे बच्चों हमने यहाँ पर बनाया है, तो ये जब परमाणु एक दूसरे से अटैच हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, तो इसके बावजूद इनके बीच में कुछ रिक्ति होगी, कुछ स्थान खाली होगा। तो संकुलन क्षमता बच्चों क्या होती है, जो संकुलन क्षमता मतलब पैकिंग एफिशिएंसी, वो क्या होती है बच्चों, परमाणुओं द्वारा घेरा गया स्थान, परमाणु जितना स्थान घेर रहे हैं और अब बटे कुल आयतन का जो प्रतिशत होगा वही क्या होती है बच्चों, संकुलन क्षमता होती है। तो मतलब संकुलन क्षमता बराबर परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन और बटे बच्चा कुल आयतन, और इसका और इसका क्या निकालेंगे बच्चा, प्रतिशत निकालेंगे। तो हमने इसे क्या कहते हैं, हंड्रेड परसेंट से क्या किया बच्चा, मल्टीप्लाई कर दिया। तो संकुलन क्षमता क्या है, परमाणु द्वारा घेरा गया स्थान बटे कुल आयतन का जो प्रतिशत होगा उसी को हम क्या कहते हैं, संकुलन क्षमता कहते हैं। तो आइए लिख ले, संकुलन क्षमता क्या होती है बच्चों। तो किसी कोष्ठिका की, किसी कोष्ठिका मतलब मात्रक कोशिका बच्चों, किसी मात्रक, किसी मात्रक कोष्ठिका की संकुलन क्षमता, किसी मात्रक कोष्ठिका की संकुलन क्षमता क्या होती है बच्चा? परमाणुओं द्वारा घेरा गया स्थान, परमाणु द्वारा घेरा गया स्थान तथा परमाणु द्वारा घेरा गया स्थान मतलब बच्चा आयतन, ठीक ना, आयतन तथा कुल आयतन का, कुल आयतन के अनुपात का, कुल आयतन के अनुपात का प्रतिशत होता है। कुल आयतन के अनुपात का क्या होता है बच्चा? प्रतिशत होता है। किसी मात्रक कोष्ठिका की संकुलन क्षमता परमाणुओं द्वारा घेरा गया स्थान आयतन तथा कुल आयतन का क्या होता है बच्चों? प्रतिशत होता है। मतलब संकुलन क्षमता बराबर क्या बच्चा? परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन बटे कुल आयतन इंटू क्या होगा? हंड्रेड होगा। तो ये बच्चों आप जानते रहिए। और संकुलन क्षमता को किससे प्रदर्शित करेंगे? पीई से, पैकिंग इफिशियंसी से करेंगे। तो आइए अब देखें हम आपकी एससीसी, एससीसी की संकुलन क्षमता। सबसे पहले बच्चा एससीसी मीन्स क्या होता है? Simple cubic, simple cubic unit cell, simple cubic unit cell को हम क्या कहते हैं बच्चों? एससीसी कहते हैं। और इसकी क्या निकालना बच्चों? संकुलन क्षमता निकालनी है। क्या निकालनी है आपको? संकुलन क्षमता निकालनी है। अब संकुलन क्षमता बच्चा हम निकालेंगे कैसे? तो सबसे पहले बच्चों हम जानते हैं संकुलन क्षमता जो होती है परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन बटे कुल आयतन का क्या होता है? अनुपात का रेस, प्रतिशत होता है। तो एससीसी बच्चा सबसे पहले क्या, क्या होता है? यहां पर हम आपका एक बच्चा यूनिट सेल ड्रा करते हैं, एक क्या ड्रा करते हैं, यूनिट सेल ड्रा करते हैं, एक कोशिका ड्रा करते हैं, जो क्या बच्चा एससीसी है। क्या है आपका? एससीसी है। अब हम चेक करेंगे परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन बटे कुल आयतन। हम जानते हैं कि बच्चा ये क्या बच्चों एससीसी है। क्या है आपका? एससीसी एक कोशिका है आपकी। अगर इसकी ये संकुलन क्षमता बच्चा निकालना आपको, संकुलन क्षमता बराबर क्या होता है बताइए? परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन, परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन बटे बच्चा क्या होगा आपका? कुल आयतन इंटू क्या होगा? हंड्रेड प्रतिशत। तो इसे बच्चा हमने क्या कर दिया, इक्वेशन नंबर वन मान लिया। क्या मान लिया? Equation number one. अब क्या चाहिए आपको? परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन चाहिए। तो बच्चों सबसे पहले हमने क्या मान लिया, माना परमाणु गोलाकार है तथा उनकी त्रिज्या, तथा उनकी त्रिज्या क्या है बच्चा? स्मॉल आर है। उनकी त्रिज्या क्या है? स्मॉल आर है। तो बच्चों सबसे पहले एससीसी में कितने परमाणु होते हैं, एससीसी में कितने परमाणु होते हैं? तो आठ कोने बच्चे। तो एससीसी में परमाणु का योगदान कितना होता है बच्चा बताइए? आठ कोने होते हैं और एक परमाणु का योगदान एक बटे आठ होता है। तो आठ से आठ बच्चा कैंसिल हो गया, कितना आ गया? एक परमाणु आ गया। तो एससीसी में जो परमाणु का योगदान होता है बच्चा कितना होता है? एक परमाणु का योगदान होता है। इसी का आप आयतन निकाल लें, इसी का आप क्या निकालें? आयतन के परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन। तो इसका जो आयतन निकलेगा बच्चा, आयतन, तो अगर बच्चा आप इसका आयतन निकालेंगे, परमाणु द्वारा घेरेगा आयतन, परमाणु द्वारा घेरा गया बच्चों जो आयतन निकलेगा कितने परमाणु हैं, एक परमाणु है। और बच्चों जो गोला होता है, जो आपका गोला होता है, तो गोले का आयतन कितना होता है, गोले का आयतन, गोले का आयतन कितना होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। क्या होता है बच्चों, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। तो रखिए, तो परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन क्या होगा, एक गुणे चार बटे तीन और पाई आर क्यूब. तो मल्टीप्लाई करें तो चार बटे तीन पाई आर क्यूब हो गया बच्चों। इक्वेशन नंबर इसे हम क्या मान लिया, दो मान लिया। क्या मान लिया आपका, दो मान लिया। इसे इक्वेशन नंबर बच्चों हमने क्या मान लिया आपका, हमने क्या मान लिया, इसे दो मान लेते हैं, ठीक ना। अब आइए कुल आयतन बच्चा कितना होगा, कुल आयतन अगर हम इसकी भुजा को क्या मान ले बच्चा, ए मान ले। यदि इस घन के भुजा को क्या मान ले, ए मान ले, तो जो कुल आयतन निकलेगा, जो क्या निकलेगा बच्चों, कुल आयतन निकलेगा क्या होगा आपका, ए माने है ना, तो ए क्यूब होगा। क्या होगा बच्चा, ए क्यूब होगा। <clears throat> क्या होगा, ए क्यूब होगा। और आप एक फार्मूला आप जानते हैं कि जो आपका एससीसी होता है बच्चों, आपका एक हमने फलक लिया, फलक आपने सामने रख दिया बच्चा, तो जो परमाणु होते हैं ना इस प्रकार से एक दूसरे को टच करते रहते हैं। क्या करते हैं बच्चा, टच करते रहते हैं एससीसी में। तो ये पूरा क्या है, ये आपने क्या मान रखा बच्चा, ए मान रखा। क्या मान रखा है, ए। तो इसकी जो दूरी बच्चा क्या है, आर है, और इसकी दूरी बच्चा क्या है आपकी, आर है। तो ए बराबर क्या निकले बताइए, ए बराबर एस सी के लिए क्या है आपका, टू are. तो यहाँ पर हम जानते हैं, आप लिख रहे हैं, चूंकि चूंकि बच्चा आप क्या जानते हैं, एस सी सी में ए बराबर क्या होता है, टू are. क्या होता है बच्चा, ए बराबर टू are होता है। तो कुल आयतन, तब बच्चा आपका जो कुल आयतन निकलेगा टू are का होल क्यूब। क्या निकले बच्चा, टू are का होल क्यूब, मतलब टू की मल्टीप्लाई थ्री बार और आर की मल्टीप्लाई बच्चा कितनी बार, थ्री बार। तो टू टू जा फोर टू जा एट, और आर गुड़े आर गुड़े आठ क्या बच्चा आ गया, एट आर क्यूब आ गया। क्या आ गया आपका, एट आर क्यूब आ गया। तो अगर आपको इसको आप क्या मान लीजिए क्वेश्चन नंबर तीन, तो बच्चों देखिए दोनों चीज आ गया आपका, परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन बटे कुल आयतन। तो परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन क्या है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब है, और कुल आयतन बच्चों क्या है, आठ आर क्यूब है। तो बताइए आप जो पैकिंग इफिशियंसी निकलेगी, जो संकुलन क्षमता निकलेगी बच्चा, जो आपकी संकुलन क्षमता निकलेगी वो क्या निकलेगी, परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन क्या है आपका चार बटे तीन पाई आर क्यूब। क्या बच्चा आपका चार बटे तीन पाई आर क्यूब बटे कुल आयतन बच्चा कितना निकला है एट आर क्यूब इंटू बच्चा हंड्रेड परसेंट। इतनी बात समझ में आई। देखिए आर क्यूब से आर क्यूब बच्चा क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो चार दूनी कितना आ गया बच्चा आठ हो गया। तो क्या आएगा नीचे चार बटे तीन इंटू टू, यहाँ बच्चा क्या आपका पाई और यहाँ क्या आपका बच्चा हंड्रेड परसेंट है। तो आ जाइए, तो तीन दूनी छः हो गया बच्चों, तो चार पाई के मान क्या होता है बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार, तीन दशमलव एक चार बटे तीन दूनी छः इंटू क्या आ गया बच्चा सौ परसेंट। अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो चार चौक सोलह, एक मिनट बच्चा, एक मिनट एक मिनट, यहाँ बच्चा आपका फोर नहीं केवल वन होगा, क्योंकि चार दूनी हमने एट कर दिया तो यहाँ पर केवल चार को क्या होगा वन होगा, ये थोड़ा मिसिंग रहा। तो वन इंटू तीन दशमलव एक चार, ठीक है बच्चा। अगर ये आप वन का मल्टीप्लाई करेंगे इसमें बच्चा तो क्या आएगा तीन दशमलव वन चार इंटू बच्चा हंड्रेड का, हमने क्या कर दिया मल्टीप्लाई कर दिया, और यहाँ क्या सिक्स है परसेंटेज, तो क्या तीन सौ चौदह बटे छः परसेंटेज बच्चा। तो भाग दीजिए कितना आएगा, अगर आप भाग देंगे तो कितना आएगा छः पंचे तीस, तो पाँच आएगा बच्चों, एक चार बचा, एक चार बचा, तो छः दूनी बारह, क्या आ गया बच्चों छः दूनी बारह, तो कितना बचा आपका दो बचा, दो जीरो और छः त्रिक अठारह, तो बावन दशमलव तीन तीन बच्चा क्या आ गया इसकी संकुलन क्षमता आ गई। कितनी आ गई बावन दशमलव तीन तीन संकुलन क्षमता आ गई। तो आप क्या लिखेंगे बच्चा, अतः इस शीशी की, अतः इस शीशी की संकुलन क्षमता बावन दशमलव तीन तीन प्रतिशत होती है। कितनी होती है बच्चों, बावन दशमलव तीन तीन प्रतिशत परसेंट होती है। अगर आप करेंगे बच्चों रिक्त स्थान की बात, तथा रिक्त स्थान, रिक्त स्थान मतलब जो परमाणु आपके स्थान नहीं घेरे तो क्या करेंगे, सौ परसेंट है बच्चा पूरा, तो सौ में से क्या करेंगे, बावन दशमलव तीन तीन बच्चा क्या करेंगे आप घटा देंगे। तो सब्ट्रैक्ट कीजिए, यहाँ देखिए सौ पॉइंट जीरो जीरो बच्चा हमने लिख दिया, क्योंकि पॉइंट नीचे पॉइंट आना चाहिए, तो थ्री थ्री यहाँ क्या बच्चा आपको फिफ्टी टू है, तो घटाइए, दस में से तीन गए सात, नौ में से तीन गए छः, दशमलव यहाँ बच्चा क्या नाइन, नाइन से टू गए सेवन, यहाँ पे नाइन में से फाइव गए, नाइन में से फाइव भी कितना आएगा फोर, तो क्या आ गया बच्चों forty seven point six seven percent क्या आ गया बच्चा का रिक्त स्थान आ गया। ये बच्चा आपका क्या आ गया, रिक्त स्थान आ गया। क्या इतनी बातें आपको समझ में आई कि रिक्त स्थान कितना होगा और संकुलन क्षमता क्या होगी? तो केवल बच्चों इसमें आप संकुलन क्षमता कितनी होगी एससीसी की, इसे आप याद रखिएगा, ये महत्वपूर्ण है आपके लिए कि एससीसी की संकुलन क्षमता कितनी होगी। तो ये बच्चों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसे आप याद रखिएगा। ये क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखिएगा। अब बच्चा हम बात करेंगे एफसीसी की संकुलन क्षमता कितनी होती है। एफसीसी की संकुलन क्षमता, एफसीसी मीन्स क्या होता है बच्चों, face centred cubic unit cell. क्या होता है, face centred cubic unit cell. तो अगर आप एफसीसी का लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, face centred cubic unit cell. क्या होता है बच्चा, face centred cubic unit cell, face centred cubic unit cell क्या होता है बच्चा, एफसीसी होता है। और एफसीसी आप जानते हैं बच्चों कि वह मात्रक कोशिका होती है, क्या होती है बच्चा, वह मात्रक कोशिका होती है जिसमें परमाणु कहाँ पर हो, कोने पर हो, और कोने के अलावा बच्चा कहाँ पर हो, प्रत्येक फलक के केंद्र पर हो। कहाँ पर बच्चा हो, कोने पर परमाणु तो हो ही, कहाँ पर परमाणु आपके कोने पर हो, और कोने के अलावा प्रत्येक फलक के कहाँ पर हो, केंद्र पर हो बच्चा, प्रत्येक फलक के क्या हो, केंद्र पर हो, तो उसे हम क्या कहेंगे, एफसीसी कहेंगे। क्या कहेंगे उसे, एफसीसी कहेंगे। अगर आपके परमाणु सभी कोने पर हैं और प्रत्येक फलक के बीचों बीच केंद्र पर हैं तो उसे हम क्या कहेंगे, एफसीसी कहेंगे। तो यही निकालना बच्चों एफसीसी की संकुलन क्षमता। क्या निकालना, एफसीसी की संकुलन क्षमता। तो क्या आप जानते हैं संकुलन क्षमता और आप बताइए तो संकुलन क्षमता, तो संकुलन क्षमता बराबर क्या होती है बच्चा, तो परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन क्या होता है, परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन बटे बच्चा क्या लिखेगा, अपान कुल आयतन, और बच्चा क्या है परसेंटेज है ना, तो आप क्या करेंगे हंड्रेड परसेंटेज, ये आप पढ़ रखे हैं। तो इसको हमने क्या मान लिया बच्चा, इक्वेशन नंबर एक मान लिया। क्या मान लिया, इक्वेशन नंबर एक। तो परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन कितना होगा, सबसे पहले हमें ये निकालना है, तो आ जाइए। चूंकि एफसीसी में कितने परमाणु थे बच्चों, चूंकि एफसीसी में परमाणुओं का योगदान, एफसीसी में परमाणुओं का योगदान कितना होता है बच्चा, कोने पर परमाणु है ना, कोने पर परमाणु प्लस फलक पर परमाणु। तो कोने बच्चों कितना परमाणु, एट परमाणु है, और प्रत्येक परमाणु का योगदान कितना होता है, एक बटे आठ होता है। और फलक पर कितने बच्चों, छह फलक है, तो प्रत्येक फलक <coughs> अगर फलक पर बात करेंगे बच्चा तो प्रत्येक फलक पे एक एक परमाणु है, तो छह परमाणु हैं, और एक फलक पर उपस्थित परमाणु का योगदान बच्चा कितना होता है, एक बटे दो होता है। कितना होता है, एक बटे दो। तो आठ से आठ कैंसिल, दो तिहाई छः, मतलब वन प्लस थ्री आ गया बच्चा, कितना आ गया, फोर परमाणु आ गए। कितने परमाणु आ गए, फोर परमाणु आ गए। तो जो एफसीसी में परमाणु का योगदान होता है, परमाणु की सहभागिता होती है, कितना निकला बच्चा, चार परमाणु। तो परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन, तो चारों परमाणु क्या होंगे, गोलाकार होंगे। तो चार परमाणु का आयतन, तो चार परमाणु का आयतन बच्चा क्या निकलेगा, चार गुणे चार बटे तीन पाई आर क्यूब। क्या निकले बच्चा, चार गुणे चार बटे तीन पाई आर क्यूब। अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो चार चौक सोलह, सोलह पाई आर क्यूब बटे क्या बच्चा तीन आ गई। क्या आ गई, तीन आ गई। तो इसे हमने क्या मान लिया, इक्वेशन नंबर दो मान लिया। इतनी बातें क्लियर होंगी आपकी। अब बात करते हैं कुल आयतन। अच्छा, कुल आयतन कैसे निकालेंगे? अगर ये क्यूब है, ये क्यूब है तो हमने क्या मान लिया, पहले की बात इसके भुजा को हमने क्या मान लिया, ए मान लिया। क्या मान लिया, ए। माना, माना घन की भुजा कितना बच्चा, ए है। घन की भुजा क्या है, ए है। तो अब सबसे पहले बच्चों आपका ये वैल्यू किस में है, आर में है। किस में है, आर में है। तो आपका जो ए भी आना चाहिए बच्चों, आर में लेकर जाना पड़ेगा, मतलब ए और आर में रिलेशन चाहिए। तो ए और आर में कैसे रिलेशन निकालेंगे बच्चा, माना घन की भुजा ए है, तो जो बच्चा इसका कुल आयतन निकलेगा, क्या बच्चा कुल आयतन क्या निकलेगा, ए क्यूब होगा। क्या होगा आपका, ए क्यूब होगा। इसे इक्वेशन नंबर हमने क्या मान लिया, दो मान लिया, सॉरी तीन, दो तो हो चुका है आपका, तो ए क्यूब होगा। तो अच्छा ये बताइए बच्चा, यहाँ पर आपका ए क्यूब है और इसकी वैल्यू सबको आर में लानी है। ए क्यूब और आर के बीच आपको रिलेशन ढूंढना है बच्चों, इसके लिए एफ सी सी के लिए। चलिए हमने यहाँ पे बच्चा इसका एक फलक बना दिया एफ सी सी का, एफ सी सी का। तो एफ सी सी में क्या होते हैं, प्रत्येक परमाणु पे, प्रत्येक कोने पर परमाणु है और क्या है बच्चों, सेंटर के बीच में भी है। तो हमने एक परमाणु को ये दिखाया, एक परमाणु बच्चा ये दिखाया हमने, और एक परमाणु बच्चा हमने क्या दिखाया, इस कोने पर दिखाया, और एक परमाणु क्या है बच्चा इसको बीचों बीच होगा, इसके बीचों बीच होगा। तो ये दूरी क्या है आपका, ये दूरी आर है, और ये दूरी बच्चा क्या है, आर है, और ये दूरी बच्चा आर है, और ये दूरी बच्चा क्या है, आर है। तो ये पूरा क्या है, ये यहाँ से लेकर के यहाँ से लेकर के यहाँ तक के बच्चे जो दूरी है वो क्या है, R plus R plus R plus R है। क्या है, R plus R plus R plus R है। और इसकी दूरी आपको बच्चा पता है, इसकी दूरी क्या है, ए है। इसकी दूरी बच्चा क्या है आपका, ए है। और क्योंकि भुजा आपने ए माना, इसकी दूरी बच्चा कितना है आपका, ए है। तो बच्चों बताइए आप, अगर आपको इसके और इसके बीच में रिलेशन चाहिए तो आप पाइथागोरस प्रमेय लगा सकते हैं ना। तो देखिए ये क्या बच्चा आपका न्यून कोण थीटा मान लिए, क्या है आपका न्यून कोण थीटा। अगर यहाँ से बात करेंगे, अगर बच्चा यहाँ से आप बात करेंगे, अगर यहाँ से बच्चा आप बात करेंगे तो आपका क्या आएगी, तो यहाँ बच्चा हम लिखते हैं, ठीक ना, यहाँ पर अगर यहाँ से आप बात करेंगे तो आपका क्या होगा, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो ठीक ना बच्चा, तो कर्ण क्या चाहिए, ये कर्ण है आपका फोर आर, तो फोर आर का जो स्क्वायर बच्चा निकलेगा, लंब क्या बच्चों ए है, तो ए के स्क्वायर, आधार क्या बच्चा ए है, तो ए का स्क्वायर। तो ये क्या बच्चा चार चौक सोलह आर स्क्वायर, क्या आ गया चार चौक सोलह आर स्क्वायर बराबर क्या है two A square, A square plus A square क्या होगा टू ए स्क्वायर। तो आपको हमेशा रिलेशन किसमें चाहता है बच्चा, ए और आर में चाहता है। क्या चाहता है, ए और आर में, मतलब ए बराबर आपको निकालना होता है। तो बच्चा यहाँ से देखिए, अगर हम ए निकालें, यहाँ से ए निकालें तो क्या सोलह आर स्क्वायर बटे क्या हो गया बच्चा दो हो गया, बराबर का ए स्क्वायर। दो यार सोलह, तो कितना आ गया बच्चों, eight R square equal to क्या आ गया, ए आ गया, ए स्क्वायर आ गया बच्चा। अगर आप ए निकालना चाहेंगे तो ए बराबर क्या होगा आपका under root eight R square, और इसको अच्छा कॉमन बाहर लेंगे तो two under root two into क्या अच्छा R equal, R equal to क्या बच्चा ए। तो ये क्या हो गया, ए की वैल्यू आ गई क्या, two under root two into क्या आ गया आपका R, two under root two into क्या आ गया बच्चा आर। तो यही वैल्यू आ गई। इसी इक्वेशन में हम क्या देते हैं बच्चा, चार देते हैं। क्या देते हैं आपका चार। अब इक्वेशन चार का मान कहाँ पर रखेंगे, तीन में। तो यहाँ हम लिख रहे हैं आपका इक्वेशन चार का मान, इक्वेशन चार का मान इक्वेशन तीन में रखने पर, इक्वेशन चार का मान कहाँ पर रखने पर, इक्वेशन तीन में रखने पर, तो रखिए बच्चा जो आयतन है बच्चा क्या आपका ए क्यूब है, तो ए बराबर क्या निकला, two under root two R निकला है, तो रख लीजिए two under root two into R का बच्चा क्या हो जाएगा, होल क्यूब हो जाएगा। तो तोड़िए इसे, अगर इसको आप तोड़ेंगे टू अंडर रूट टू, तो टू कितनी बार, तीन बार बच्चों, तो two into two into two, under root कितनी बार है, तीन बार, तो लिखेंगे आप under root two into under root two into under root two, और आर कितनी बार बच्चों, तीन बार, तो क्या होगा आपका आर क्यूब डायरेक्टली लिखते रहे आपका। तो बच्चों बताइए दो दूनी चार दूनी आठ इंटू अंडर रूट टू का मल्टीप्लाई अगर अंडर रूट टू में आप करेंगे तो क्या आएगा, टू आएगा बच्चा, तो two under root two into क्या आर क्यूब, आठ दूनी सोलह अंडर रूट टू और आर क्यूब ना बच्चा। तो यहाँ पर डायरेक्टली हम लिख दे रहे हैं क्या, सोलह under root two into R cube, ये क्या आएगा बच्चा, कुल आयतन निकल कर आ गई। इक्वेशन में से हम क्या देते हैं, पाँच दे देते हैं। क्या देते हैं बच्चा, हम पाँच दे देते हैं। अब यही चीज हम कहते हैं, इसका मान इक्वेशन पाँच का और इक्वेशन किसका बच्चा, दो का मान कहाँ पर रख रहे हैं, इक्वेशन एक में रख रहे हैं। तो आइए रख लेते हैं इक्वेशन, इक्वेशन दो व इक्वेशन फाइव का मान, फाइव का मान इक्वेशन एक में रखने पर, कहाँ बच्चा रखने पर, इक्वेशन एक में रखने पर, तो रखिए। तो जो पैकिंग इफिशियंसी तब आएगी बच्चा, क्या आएगी आपकी, परमाणु द्वारा घेरा गया स्थान कितना है आपका, सोलह पाई आर क्यूब। और बच्चों कुल स्थान बच्चा आपका क्या है आपका, सोलह under root two into R cube और इंटू बच्चा क्या आपका हंड्रेड परसेंट है, इंटू क्या आपका हंड्रेड परसेंट है। तो आओ इसको हम सॉल्व कर लें।
और इसको बच्चा हम सॉल्व कर लें तो बच्चों पैकिंग इफिशियंसी आपकी क्या आएगी, सोलह पाई और बच्चों आर क्यूब, और बच्चों यहाँ पर तीन भी है, यहाँ पर क्या आपका तीन भी है, तो आप तीन भी रखिए यहाँ पर, इंटू बच्चा थ्री बटे बच्चा हमने क्या रखा है, थ्री रखा है, इसे आप थोड़ा केयर कीजिएगा। तो जो संकुलन क्षमता अब निकलेगी बच्चा, यहाँ आप देखिए जो आपकी संकुलन क्षमता निकलेगी बच्चा वो क्या होगी आपकी, आप खुद बताइए क्या होगी। सबसे पहले बच्चे यहाँ आप देखिए सोलह से सोलह आपका क्या आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, आर क्यूब से आर क्यूब क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचा ऊपर, पाई, क्या बचा पाई, और नीचे बच्चा क्या बचा आपका three under root two into क्या हंड्रेड परसेंट। तो पाई का मान क्या होता है तीन दशमलव एक चार बटे तीन और अंडर रूट टू का मान क्या होता है बच्चों एक दशमलव चार एक, क्या होता है एक दशमलव चार एक, तो रखिए एक दशमलव चार एक इंटू क्या हंड्रेड, तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तीन सौ चौदह आ जाएगा। और यहाँ देखिए तीन इक्यानवे तीन और चार तीन बारह के दो हाथ में एक और दस पर तीन इक्यानवे तीन, तो फिर से बच्चों देखिए तीन इक्यानवे तीन और चार तीन बारह के दो हाथ में एक, तीन इक्यानवे तीन, तीन एक बच्चा क्या आएगा आपकी चार आएगी। कितने अंक में दशमलव बच्चा, दो पर दो अंक में दशमलव लगाइए और इंटू क्या लिखिए, परसेंटेज लिखिए। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे दो अंक में दशमलव बच्चा तो आप क्या कर सकते हैं, तीन सौ चौदह ऊपर क्या हंड्रेड से मल्टीप्लाई हमने कर दिया और नीचे भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार दशमलव तो क्या आ गया चार सौ तेईस आ जाएगा। दो अंक में दशमलव लगाएंगे बच्चों तो आपका डेसिमल क्या हट गया, तो ये कितना आ गया, इतना आ गया बच्चों चार सौ तेईस से डिवाइड कीजिए, डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, तो चार सौ तेईस है बच्चा, और यहाँ क्या है आपका इकतीस हजार चार सौ है बच्चों, क्या है आपका इकतीस हजार चार सौ। अब इसमें डिवाइड करेंगे बच्चा तो कैसे करेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिए, देखिए चार सौ तेईस तो कितनी बार जाएगा बच्चों, अगर इसलिए तो सेवन बार जाएगा, कितनी बार बच्चा सेवन बार, तो सेवन बार ले जाइए तो कितना आएगा, सात त्रिक इक्कीस के एक हाथ में दो, सात दूनी चौदह दो सोलह के छः हाथ में एक, सात चौक अट्ठाईस एक उनतीस, तो घटाइए बच्चा दस में से एक गए नौ, यहाँ कितना तेरह, तेरह में से छः गए तेरह, तेरह में से छः गए कितना चार तीन सात, और यहाँ कितना बचा दस, दस में से एक कैरी लेगा, यहाँ बच्चा जीरो बचा ना, और एक कैरी लेगा कितना दस हो जाए, दस से नौ गए एक, और यहाँ कैंसिल, वन सेवेंटी नाइन आ गया बच्चों। अब ये भी जीरो आया, अब चार सौ तेईस से अब ले जाएंगे तो कितनी बार जाएगा बच्चा, यहाँ क्या है, सत्रह सौ नब्बे है। अगर आप चार सौ तेईस से ले जाएंगे तो कितनी बार जाएगा, तो वन टाइम्स, तो फोर टाइम्स जाएगा बच्चों। कितने टाइम जाएगा, फोर टाइम्स। तो देखिए चार तिहाई बारह के दो हाथ में आए एक, चार दूनी आठ एक नौ, और चार चौक सोलह। तो घटाइए बच्चा दस, दस से दो गए आठ, और क्या बच्चा यहाँ पर आपका एट बच्चा एक कैरी लेगा तो एट्टीन, एट्टीन में से नौ गया बच्चा नौ, और सिक्स से सिक्स, वन में से वन गए, नाइन्टी एट आ गया बच्चों। तो ये कितना आ गया, सेवेंटी फोर आ गया बच्चों। और इसे आप और ले जाना चाहते हो तो सॉल्व कर सकते हैं, इसको आप और आज ज़्यादा सॉल्व करना चाहते हैं तो इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो बच्चा क्या आएगी, चौहत्तर आ गया बच्चा। अब आपका कितना आ गया, अगर इसको आप सॉल्व करेंगे तो कितना आ गया आपका, चौहत्तर परसेंट आ गया। इसका चौहत्तर पॉइंट टू सम टू थ्री ऐसे समथिंग आएगा, लेकिन एग्जैक्टली आप देखेंगे तो कितना है बच्चों, चौहत्तर परसेंट। तो चौहत्तर परसेंट आप याद रखिएगा। तो अगर आपसे कोई कहे कि एफसीसी की संकुलन क्षमता कितनी होती है बच्चा, तो आप कितना बताएंगे, चौहत्तर परसेंट होती है। कितना होती है, चौहत्तर परसेंट होती है। कितना होती है आपकी, चौहत्तर परसेंट होती है। अगर आपसे कोई रिक्त स्थान पूछे, रिक्त स्थान, तो क्या करेंगे आप सब, हंड्रेड माइनस चौहत्तर परसेंट, तो घटाएं कितना आएगा, दस से चार गए छः, नौ में सात गए तीन, तो छत्तीस परसेंट होगी। तो दो बातें बच्चों आपने याद कर लेना, एक एस सी सी के लिए ए मात्रक कोष्टिका, मात्रक कोष्टिका चाहे आप हमने लिखा ए व आर में संबंध, ए व आर में संबंध, और बच्चा संकुलन क्षमता, और क्या संकुलन क्षमता। तो आ जाइए S C C, S C C के लिए ए आर में क्या रिलेशन होता है बच्चा, ए बराबर टू आर होता है, ए बराबर टू आर. और जो संकुलन क्षमता आती है क्या आती है बच्चा, बावन दशमलव तीन तीन परसेंट आती है। और F C C, F C C के लिए क्या होता है बच्चा, ए बराबर Two under root two into R, और इसकी जो संकुलन क्षमता आती है क्या आता है अच्छा चौहत्तर परसेंट आती है। तो यही आपको केवल याद रखना है और इसके अलावा कोई भी डाटा आपको याद नहीं रखना है। आएगा एग्जाम में तो आ सकता है डेरिवेशन, वो डेरिवेशन एफसीसी के तहत आ सकता है, और लेकिन ये बच्चा अक्सर आपके एग्जाम में पूछेगा, इस पर आपके न्यूमेरिकल्स बनेंगे जो कि बहुत ही ईजी होते हैं, आप आसानी से उन्हें सॉल्व कर सकते हैं। आई होप बच्चों यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तब तक मिलते हैं बच्चों हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।